Hello guys, welcome friends one second new video. दोस्तों यूट्यूब में आपने काफ़ी सारे वीडियोस देखा होगा inverter कनेक्शन के ऊपर। यहाँ पे भी आप देख रहे होंगे inverter, बहुत सारे वीडियोस आपने देखा होगा कि inverter को कनेक्शन कैसे करते हैं, inverter बैटरी से कैसे कनेक्ट करते हैं, या inverter के कई सारे फंक्शंस के ऊपर भी आपने वीडियो देखा होगा। बट आज तक आपको वीडियो में ये नहीं बताया गया होगा कि जो पीछे back साइड पैनल में आपके जो फंक्शंस होते हैं वो एक्चुअल में क्या काम करता है। बैटरी सिलेक्शन देखे होंगे आपने, बट वो बैटरी सिलेक्शन कौन से टाइप की बैटरीज होती है वो सारे आपने नहीं देखा होगा वीडियो। तो आज के इस वीडियो पे मैं आपको पूरा क्लियर करने वाला हूँ इस inverter सेक्शन के बैक साइड पैनल के ऊपर कि जो सेलेक्टर स्विच होती है एक्चुअल में क्या वो करती है, उसका क्या महत्व होती है, वो सारे आज इस वीडियो पे क्लियर करेंगे। फिलहाल वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। साथ में इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आज के इस वीडियो को लाइक की टारगेट रख रहे हैं 200, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस वीडियो को प्यार दोगे, सपोर्ट दोगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के लिए मैं आपको ले चलता हूँ बैक साइड कैमरा से और क्लोज व्यू से दिखाता हूँ पूरे फंक्शन इसके back side of the inverter panel. So friends, हम आ चुके हैं back side of the inverter panel और यहाँ पे भी आप देख रहे होंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं सेटिंग सेक्शन में। यहाँ पे अभी आप देख रहे होंगे सेटिंग, इस सेक्शन में चलते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाती है तीन options, eco UPS, battery type and charging current. यानी ये जो inverter है अभी मेरे पास इको वाट 1250 रैपिड चार्ज के साथ आती है। ये inverter काफ़ी बल्कि inverter है, काफ़ी हैवी लोड इसमें आप दे सकते हैं, ठीक है। अराउंड 1100 वाट तक इसमें लोड आप दे सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं यूको, इको और यूपीएस मोड के। यहाँ पे अभी आप सेलेक्टर स्विच देख रहे होंगे, दो ऑप्शन है यहाँ पे, इको और यूपीएस। तो यहाँ पे हमें इको मोड कब ऑपरेट करना चाहिए, यूपीएस मोड में कब सिलेक्शन करना चाहिए, सबसे पहले वो बात करते हैं। देखिए, अगर आपको नॉर्मली घर पे लाइट, पंखा, टीवी वगैरह चलाना है तो आप अपने inverter को इको मोड में सिलेक्शन करके ऑपरेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास डेलिकेटेड आइटम्स है जैसे कंप्यूटर्स वगैरह चलाना है या लैपटॉप चलानी है, तो आपको अपने इस सेटिंग में inverter को यूपीएस मोड में कन्वर्ट करनी होगी। यानी इस सेलेक्टर स्विच से इको या यूपीएस मोड में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब बेसिकली इसमें डिफरेंस क्या है इको और यूपीएस में। inverter तो नॉर्मली है, बट फर्क यहीं पे होता है जो आपका इको मोड और यूपीएस मोड होता है, यहाँ पे स्विचिंग जो टाइम होती है वो बहुत फास्ट हो जाती है यूपीएस मोड में। इको मोड में थोड़ा सा जो है स्विचिंग मोड जो है थोड़ा सा कम होता है, यानी आपको लाइट में एक हमिंग सा देखने को मिलता है, बट यूपीएस मोड में आपको नहीं देखने को मिलता है, यानी अनब्रेकेबल ऑनलाइन यूपीएस बन जाता है आपका, ठीक है। मतलब पावर कट होने पे आपकी inverter से कोई भी एक ब्लिंक भी नहीं देखने को मिलता है। इसलिए आपके जब भी डेलिकेटेड आइटम्स को यूज करें तो अपने inverter को यूपीएस मोड में कन्वर्ट कर दें, या अगर आप डेली ऑपरेट करते हैं अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप घर पे तो यूपीएस मोड पे ही आप inverter को चलाएंगे, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ पे सबसे महत्व जो चीज़ होती है, सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो होती है बैटरी टाइप। बहुत लोगों को ये पता नहीं होता है बैटरी टाइप के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे इस वाले inverter में आपको चार सेक्शन देखने को मिलते हैं बैटरी टाइप में।
Tubular, flat, SFM and local, यानी इस वाले inverter में आपको चार सेक्शन देखने को मिलते हैं। ट्यूबलर यानी आपकी जो बैटरी टॉल ट्यूबलर बैटरी आती है, काफ़ी हाइट वाली जो बैटरी आती है वो होती है टॉल ट्यूबलर बैटरी या ट्यूबलर बैटरी। तो अगर आपके पास ट्यूबलर या टॉल ट्यूबलर बैटरी है तो इस वाले सेलेक्टर स्विच को हम ट्यूबलर की तरफ करेंगे, ठीक। उसके बाद आ जाती है फ्लैट। तो दोस्त फ्लैट बैटरी वो होती है जो आपकी जो बैटरी फ्लैट टाइप में आती है वो होती है फ्लैट बैटरी, या आपकी जो नॉर्मल बैटरी आती है उसमें भी आप यहाँ पे फ्लैट में रख के जो है इस inverter को यूज़ कर सकते हैं। जो नॉर्मल बैटरी होती है, आप यहाँ इमेज में देख रहे होंगे उस तरह से जो बैटरी आती है उसको आप फ्लैट में सिलेक्शन करके अपनी inverter को यूज़ कर सकते हैं। एसएफएम, अब बात करते हैं एसएफएम। बहुत सारे inverter में ये फंक्शन जरूर मिलता है एसएफएम। बहुत सारे inverter में आपको तीन ऑप्शन ही देखने को मिलता है, ट्यूबलर, एसएफएम और लोकल, ठीक है। तो यहाँ पे एसएफएम का जो होती है, जो आपकी बैटरी ड्राई बैटरी अगर आपके पास है, यानी बिना पानी वाला जो बैटरी होता है, अगर वो बैटरी आपके पास है तो अपने इस बैटरी टाइप को हम एसएफएम पे सेलेक्ट करेंगे और इस inverter को हम कनेक्ट करेंगे अपने बैटरी से, ठीक है। लोकल तो आप जानते हैं, जो भी लोकल बैटरीज है उसमें अगर लोकल बैटरी पे है तो लोकल बैटरी में सेलेक्ट करेंगे और inverter को हम ऑपरेट करेंगे। अब यहाँ पे एक नया चीज़ देखने को मिलता है, चार्जिंग करंट, ठीक है। बहुत सारे inverter में आपको ये चीज़ नहीं देखने को मिलता है, बट इस वाले inverter में आपको ये एक नया चीज़ देखने को मिलता है, चार्जिंग करंट। तो यहाँ पे हाई और लो है, यानी अगर आप रैपिड चार्ज करना चाहते हैं तो हाई की तरफ कर देंगे, अगर आप नॉर्मल चार्ज करना चाहते हैं तो लो की तरफ कर देंगे। ये एक नया फंक्शन इस वाले inverter में देखने को मिलता है, ठीक है। बाकी पैनल में कॉमन चीज़ होते हैं। यहाँ पे आपको एक बटन मिल जाता है जिससे रीसेट कर सकते हैं। अगर आपकी inverter अगर ट्रिप हो गया है तो यहाँ से रीसेट कर सकते हैं। ये आउटपुट सॉकेट है, यहाँ से आप अपने घर के आउटपुट यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। साथ में आपको यहाँ पे दो एक केबल मिल जाती है जो पावर केबल होती है, इनपुट जो है 230 वोल्ट 50 हर्ट्ज की। तो यहाँ पे हम मेन इनपुट कनेक्ट करेंगे इस वाले टॉप से अपने कहीं पे भी। इस वाले inverter में आपको 16 एम्पियर का टॉप दिया जाता है, बाकी नॉर्मली जो inverter होते हैं उसमें आपको 6 एम्पियर का टॉप प्रोवाइड करते हैं, बट यहाँ पे आपको 16 एम्पियर का टॉप प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे जो है एक पैनल फैन मिल जाता है, जो भी अपने inverter हीट होता है जब inverter वॉकिंग में आती है तो अंदर की जो गर्माहट होती है या हीट होती है अंदर जो इलेक्ट्रॉनिक कार्ड्स वगैरह हैं, तो यहाँ से हीट को रिलीज करते हैं और आपकी inverter की परफॉर्मेंस को बेहतर करती है, ठीक है। यहाँ पे आपको दो वायर मिल केबल मिल जाते हैं, एक रेड और ब्लैक, यानी ये बैटरी टर्मिनल कनेक्शन होती है। यहाँ पे इंडिकेट किया जाता है बैटरी पॉजिटिव, बैटरी नेगेटिव, यानी रेड वाली जो है वो अपनी बैटरी के पॉजिटिव में कनेक्ट करेंगे और जो ब्लैक वाली है वो आपकी बैटरी के नेगेटिव में कनेक्ट करेंगे। तो ये कुछ फंक्शंस होते हैं अपने inverter के back साइड पैनल में। कई inverter में आपको देखने को मिलता है एक फ्यूज सेक्शन भी, इस वाले inverter में फ्यूज सेक्शन नहीं दिया है क्योंकि यहाँ पे आपको मेन सेफ्टी के लिए दिया गया है, इसलिए फ्यूज नहीं दिया है। अगर कहीं भी, भी हाई वोल्टेज आता है या कुछ प्रॉब्लम होती है तो ये inverter ट्रिप हो जाती है, यहाँ से रीसेट कर सकते हैं। बहुत सारे inverter में आपको यहाँ पे फ्यूज का सेक्शन मिल जाती है, अगर हाई वोल्टेज आती है तो वो फ्यूज जो है ब्रेक हो जाती है, वो फ्यूज को हमें चेंज करनी पड़ती है, बट इस वाले inverter में वो चीज़ नहीं है, ठीक है। तो एक ये नया चीज़ देखने को मिलता है इसमें।
सो फ्रेंड्स, अभी आपने देखा, मैंने बताया आपको पूरा जो है inverter के back साइड पैनल के कॉन्फ़िगरेशंस, साथ में सेटिंग, कैसे किस टाइप का सेटिंग होता है, कौन सा सेलेक्टर स्विच हमें कब सेलेक्ट करनी चाहिए। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। बहुत जल्द मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमारी वीडियो को देखते रहिए, खुश रहिए, हैव अ नाइस डे।